नवस्कार विदार्तियों सवार्गत करती हूं आपका पीरी यूटूब चैनल जीक्के इस्पेसल कलास में आपका विदार्तियों आज हम पटेंगे सिंदु गाति सब्यता का आर्तिक जीवन यह हमारे लश्ट टोपी के फिर हमारे सिंदु गाति सब्यता पूल हो जाएगी फिर हमारे बाट के त्याज में सिंदु गाति सब्यता पूरी हो जाएगी और हम शुरू कर देंगे वेतिक सब्यता तो शिंदु गाटि से पेता का आज दी जिवन क्या है वो क्या क्या करते थे कर्सी करते थे उजोग दिन दे करते थे व्या भैर्वानी जे करते थे क्या क्या था यह सब बड़े भी कर्सी सिंदू गाटी से पिता हैं लोगों को करसी का ज्यान था जित था करसी का ज्यान था जिसकी ज्यान जारी काली बंगा से पराग जुत्तों वे खेत से हैं काली बंगा से जुत्तों वे खेत हमने देखे थे तो उससे बता चलता है कि सिंदु कार्टि से पिता के लोग करशी भी करते थे बनवाल इसे मिला मिट्टी का खीलोना हल हमें उस TIME की चाहती है तो आधaşर सोचों के मिट्टी का खीलोना से क्या पता तरथा है क्योंकि आज हमारे देखो आपको पता है हमारे हल होते हैं मुझे ज्यादा नोलेज नहीं लेकिन जो वो टेक्टर में यूज लेने वाले सारी चीज़ें होती है जैसी भी होती है जो जो चीज हमारे काम में आती है उसी चीज का छोटे-छोटे हमारे खिलोन आगे तो इससे जो बड़ी चीज होती थी, वही खिलोना में यूज ली जाती थी, खिलोना बनाए जाता था, तो बनवाजे से मिला मिटी का खिलोना हर हल हमें उस टाइम की कर्सी की जानकारी देता है, फिर ए लोतल से चावल की अफ्षयास और बुशी जब हम कर्सी करेंगे तब ही तो मिले और क隻 लंठ से करा किसे युविरे कपशों को डिया जाता है। इसा माना जाता है। पूर्हीज्व में कपास के पीटिंवर्ज से करते और बॉद्वानकों कौलेंगे। इसकी जानकारी काली बंगा से बराप्त हुए खेट से हैं, जूतेवे खेट से हैं, बन्वाली से मिला मीटी को खिलोना हल हमें उस टांग की कर्शी की जानकारी देता है, लोतन से चावन के आवसेश ने रंगपूर से चावन की बुसी के आवसेश मिले, रोंती नामकिस्तन से बाज रेकी छे किसमे की जानकारी मिली, सिंदू गाटी सेबेता के लोगों नहीं सरे पर्तम कपास की खेती की पूरे विश्वे में कपास उगाने का सेरिय सिंदू गाटी सेबेता के लोगों क्यों दिया जाता है कपास को सिंडोन कहा गया है सिंदो गाटी सेवे ताके लगोंगा पर्मु खाजया अंग वे जो था चलू विदा आज आपने स्क्रीन सोट लेले होगा आधी चलते हैं क्रूं Youth क्रूं झाल को क्रूं झाल झाल», बाल, बाल, झाल. झाल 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 काली पका से एक के उपर एक मिट्टी के बतन ड़कर अगमा आज को सुरब सीत रखे जाने की जानकारी मिलती है एसे माना जाता है एक मिट्टी के बतन जिसके उपर और मिट्टी के बतन ऐसे मतलब मिट्टी के बतन में ना सुरख सीत रखा जाता भा फिर नौल्स की बात है बारत में चावल की खेती के पर्तम साक्षी यूपी के सारणपूर जिले में उलासना मगिस्तान से मिली है यूपी के सारणपूर जिले में उलासना मगिस्तान से बारत में चावल की खेती के पर्तम साक्षी मिले है तो विदार्टी इसके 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 लिए सोट लग फिडागे चलते हैं चलो आपने ले दिया होगा तो यह हमारे ने सिंदु पार्टी से पितारा आप्टी जिवन में कर सिकारी क्या हम हुआ है झाल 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 झाल